नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money of digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं TTML स्टॉक के बारे में। सो गाइस TTML में वापस जो वॉल्यूम है वो बढ़ चढ़ कर देखने को नजर आई है और तेज़ी भी काफ़ी बढ़िया नज़र आ रही है। तो जिस प्रकार दोस्तों मार्केट में तेज़ी नज़र आ रही है तो कंपनी की क्या रिजल्ट्स पॉजिटिव आएंगे, साथ ही साथ क्या कंपनी डिविडेंड बोनस पर कुछ चर्चा करेगी, या फिर दोस्तों अभी के टाइम इस तेज़ी के पीछे का रीज़न क्या नज़र आ रहा है। तो प्राइस के रूप में चर्चा की जाए तो एक सौ दो रुपये उनचालीस पैसे की आज की जो प्राइस है वो क्लोजिंग नज़र आई है। काफ़ी अच्छी क्लोजिंग रहने वाली है। जो रिटर्न्स पर कुछ ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिला नहीं है, पर आज के इंट्राडे की टॉप प्राइस पर अगर चर्चा की जाए तो एक सौ दस रुपये की जो है आज के इंट्राडे की हाई प्राइस नज़र आई है। लगातार दोस्तों पांच सेशन की अगर इस स्टॉक पर चर्चा करें तो कंपनी का रिटर्न लगभग चौंतीस फीसदी का पॉजिटिव रिटर्न निकल के आने वाला है, जो अपने आप में दोस्तों पिछले पाँच सेशन में पर शेयर का प्रॉफिट अगर बात करें तो छब्बीस रुपये का पर शेयर पर प्रॉफिट होने वाला है, जो छिहत्तर रुपये छियालीस पैसे से इस स्टॉक की प्राइस बढ़कर एक सौ ग्यारह रुपये चालीस पैसे तक भी नज़र आई है। और साथ ही साथ दोस्तों इंट्राडे की जो वॉल्यूम है वो भी काफ़ी बढ़िया नज़र आ रही है। और अभी इस स्टॉक के दोस्तों जो रिजल्ट्स आने वाले हैं, कंपनी के क्यू वन के जो रिजल्ट्स हैं वो परसों देखने को नजर आएंगे, यानी कि चौबीस जुलाई को कंपनी के रिजल्ट्स डिक्लेयर होने वाले हैं। तो सबसे बड़ी दोस्तों अपडेट यही है कि फिलहाल कंपनी ने इस रिजल्ट्स को लेकर कुछ बड़ी अनाउंसमेंट की नहीं है। और कंपनी के दोस्तों रिजल्ट्स पर बात की जाए तो कंपनी के रिजल्ट्स एक बार फिर से नेगेटिव आने के चांसेस नज़र आ रहे हैं। पर दोस्तों कंपनी की जो सालाना सेल्स है वो इंक्रीज़ हो रही है, तो कुछ से जो पिछले रिजल्ट्स के मुकाबले इस रिजल्ट में कुछ इंप्रूवमेंट बढ़िया नज़र आ सकता है। फिलहाल दोस्तों अभी के टाइम इस स्टॉक के टारगेट्स को लेकर कुछ बड़ी अपडेट भी देखने को जो नज़र आ रही है, तो उनमें ये देखने को मिल रहा है कि इस स्टॉक के जो टारगेट्स है वो एक सौ पचास रुपये को क्रॉस कर सकते हैं। तो दोस्तों उन चीज़ों पर क्या कंक्लूजन होने वाला है, तो अभी सबसे पहले अगर वॉच किया जाए तो दोस्तों जो देखने को मिल रहा है कि TTML के शेयरों में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रही है और TTML शेयर बाजार विश्लेषकों ने TTML स्टॉक पर डिप्स खरीदारी की जो है, इस खरीदारी की जो सलाह है वो यहाँ पे कंटिन्यूसली बरकरार रखी है। और दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक इस स्टॉक के जो टारगेट्स है वो एक सौ पचास रुपये तक जा सकते हैं। ये अभी के लिए कहीं ना कहीं एक अच्छी अपडेट भी देखने को मिल रही है। विशेषज्ञों ने दोस्तों इस स्टॉक में जो है स्टॉप लॉस की जो रिक्वायरमेंट रखी है वो अठहत्तर रुपये की स्टॉप लॉस की रिक्वायरमेंट रखी है। शुक्रवार को दोस्तों उन्नीस जुलाई को यानी कि इस स्टॉक की पाँच फीसदी की बढ़त के साथ एक सौ दो रुपये पर मार्केट क्लोज हुआ था और बाईस जुलाई से यानी कि आज दोस्तों यह स्टॉक एक सौ पाँच रुपये बारह पैसे पर भी कारोबार करता हुआ नजर आया था और इंट्राडे का एक सौ दस रुपये तक का जो जंप था वो आज के सेशन पर नजर आया था। पर कहीं ना कहीं एक्सपर्ट के मुताबिक जल्द ही दोस्तों TTML स्टॉक रेजिस्टेंस लेवल को तोड़ देगा और वर्तमान में TTML स्टॉक एक सौ दो रुपये के प्रतिरोध मूल्य के स्तर पर बहुत करीब है। तो ये अपने आप में काफ़ी बड़ी अपडेट रहने वाली है, क्योंकि पिछले पाँच दिनों में कंपनी के शेयरों में दोस्तों जो है चौंतीस फीसदी का एक भारी रिटर्न नजर आया है और पिछले तीस दिनों में कंपनी ने दोस्तों जो है छब्बीस फीसदी का जो है मजबूत रिटर्न दिलाया है।
पिछले छः महीनों में दोस्तों निवेशकों को दोस्तों पंद्रह फ़ीसदी से अधिक का रिटर्न दिलाया है। तो कहीं ना कहीं कंपनी के दोस्तों जो लगातार जो रिटर्न्स इंक्रीज हो रहे हैं तो प्रॉफिट भी में भी काफ़ी बढ़िया इजाफा नजर आया है। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले बता दूं, चैनल पे नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। साथ ही साथ दोस्तों आज के इंट्राडे की वॉल्यूम पर अगर चर्चा की जाए तो 1641 लाख की वॉल्यूम नजर आई है। काफ़ी बढ़िया वॉल्यूम आज के इंट्राडे की रही है। बाइंग ऑर्डर काफ़ी अच्छा नजर आया है, लगातार कंटिन्यूसली बाई बैक अच्छा हुआ है। पर दोस्तों भारतीय बाजार में क्लोजिंग के वक्त कुछ अंकों के एक बार फिर से करेक्शन नजर आई है, कुछ अंकों की गिरावट फिर से देखने को मिली है। फिलहाल उसी बेसिक पर अगर चर्चा की जाए तो आज के इंट्राडे पर दोस्तों जो TTML शेयरों में दोस्तों जो डिलीवरी शेयर होल्डर्स के द्वारा उठाई गई है तो वो एक करोड़ उन्यासी लाख नौ सौ पचपन शेयरों की जो डिलीवरी है वो उठाई गई है। लगभग पौने ग्यारह फीसदी जो शेयर है वो होल्डिंग पे लगे हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया जो डेटा है वो निकल के आया है। पर दोस्तों जिस प्रकार वॉल्यूम नजर आई है उसके मुकाबले होल्डिंग दोस्तों कुछ कमज़ोर नजर आई है, तो ये थोड़ी चिंताजनक बन सकती है। पर फिलहाल दोस्तों इस स्टॉक की बाउंड उच्चतम सप्ताह का जो प्राइस रहने वाला है वो देखने को मिला था लास्ट सेशन पर, यानी कि शुक्रवार को देखने को मिला था उन्नीस जुलाई को। अभी फिलहाल चार्ट पैटर्न पर अगर चर्चा की जाए, फिलहाल दोस्तों TTML का चार्ट पैटर्न काफ़ी स्ट्रॉन्ग निकल के आ रहा है। और कंपनी के दोस्तों आरएसआई इंडिकेटर पर अगर चर्चा करें तो दोस्तों उसमें कुछ जो है उतार चढ़ाव भी हमें नजर आ सकते हैं। पर अभी आरएसआई इंडिकेटर दोस्तों ओवरबोट जोन पे कारोबार कर रहा है। अब ओवरजोट ओवरबोट जोन पर कहाँ पे कारोबार करने वाला है तो दोस्तों उसमें जो है मार्केट में जो है आरएसआई इंडिकेटर पर सत्तर अंकों के ऊपर अगर जैसे ही मार्केट में क्रॉस करता है दोस्तों चार्ट को तो ओवरबोट घोषित कर दिया जाता है और तीस अंकों से नीचे जाते ही दोस्तों ओवरसोल्ड जोन घोषित कर दिया जाता है। तो फिलहाल सॉरी चौरासी पॉइंट सैंतीस फीसदी अंकों पर दोस्तों मार्केट कारोबार कर रहा है। ओवर बोट जोन में काफ़ी हाई जा चुका है। तो फिलहाल तेज़ी कंटिन्यूसली बरकरार नजर आई है। वॉल्यूम काफ़ी बढ़ के नजर आई है। आज के इंट्राडे की वॉल्यूम थोड़ी सी डाउन नजर देखने को मिली, पर पिछले कुछ वॉल्यूम्स के अंदर कंपनी का बढ़िया डेटाबेस निकल के आया है। फिलहाल आपकी नज़र में इस स्टॉक की और कोई बेसिक जानकारी हो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna। Thanks for watching this my video.